हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 29 फरवरी को, ठीक है, 29 फरवरी को विज्ञान का पेपर है, जिसका ये 2024 का विज्ञान का वायरल पेपर मिल चुका है। इसका यहाँ पे आप सभी को इस पेपर का संपूर्ण हल कराएंगे और प्रत्येक क्वेश्चन आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है वही कराने वाले हैं। तो ये एक प्रकार का आपको क्या है, वायरल पेपर है, तो इस पेपर का आप संपूर्ण हल जरूर देखें, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको क्या रहेगा, पूर्णांक रहता है, टोटल सत्तर नंबर का रहेगा और यहाँ पे समय मिलता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का। ये सभी आप सभी को पता है। इसके निर्देश, निर्देश जो दिया रहता है आप सभी को निर्देश के बारे में पता होगा। तो यहाँ पे आप सभी का समय न गंवाते हुए सीधे आपको प्रश्न हल कराते हैं। आप निर्देश के बारे में आपको प्रत्येक पेपर में बता चुके हैं, सीधे प्रश्न चलिए आपको हल कराते हैं। तो देखिए आपके सामने पहला नंबर का सवाल है। देखिए आपका जो भाग है पहला खंड अ है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है और ये टोटल जो बहुविकल्पी प्रश्न है टोटल बीस अंक का बीस प्रश्न है। इसमें उपखंड का स्टार्ट होता है। उपखंड का में देखिए आपका पहला नंबर का सवाल है। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को एक बार और बता देते हैं कि इस पेपर का आप सभी को संपूर्ण हल कराएंगे, चाहे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हो चाहे लघु हो, जितने भी प्रश्न आपको दिखाएंगे सबका आंसर आपको डिटेल में कराने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आपका पहला नंबर का सवाल है कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन निम्नलिखित की क्रिया द्वारा होता है। तो यहाँ पे बताना है कि किसके द्वारा आप फोकस दूरी में परिवर्तन कर सकता है। तो देखिए आपके आंख में जैसे पुतली के द्वारा, दृष्टिपटल के द्वारा, पक्ष्माभी के द्वारा या परिनालिका के द्वारा। तो फोकस दूरी में जो परिवर्तन होता है वो किसके द्वारा होता है, तो पक्ष्माभी के द्वारा होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके साथ याद रखिएगा कि जो दृष्टिपटल होता है, दृष्टिपटल पे आपका प्रतिबिंब बनता है। क्या बनता है, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, इसको याद रखिए। क्या बनता है आपका, प्रतिबिंब बनता है। देखिए फोकस दूरी में जो परिवर्तन करने का काम पक्ष्माभी करता है और दृष्टिपटल पे क्या होता है आपका प्रतिबिंब बनता है, या रेटिना पर कहेगा तो रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है। तो इसको याद रखिएगा। तो दोनों प्रश्नों को आपको जो बताएं, दोनों प्रश्नों को ध्यान दीजिएगा, ये बहुत प्रश्न पूछता है आपके पेपर में। अगला सवाल देखिए कि वह दर्पण जो वस्तु का सीधा और विवर्धित प्रतिबिंब दे सकता है। देखिए सीधा प्रतिबिंब दे और विवर्धित मतलब होता है कि आभासी या काल्पनिक प्रतिबिंब दे। विवर्धित मतलब होता है आभासी या काल्पनिक प्रतिबिंब दे। तो किसके द्वारा होता है, तो अवतल दर्पण के द्वारा। तो आप सभी को पता है कि अवतल दर्पण के द्वारा आपका वास्तविक प्रतिबिंब मिलता है। उत्तल दर्पण के द्वारा यहाँ पे दिया है समतल, ए और सी दोनों। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि उत्तल दर्पण के द्वारा आपका सीधा प्रतिबिंब बनता है, विवर्धित प्रतिबिंब बनता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
देखिए आपके सामने तीसरा नंबर का सवाल है कि वायु में अपवर्तनांक दो दशमलव पाँच वाली कांच के प्लेट में प्रकाश प्रवेश करता है, तब कांच में प्रकाश की चाल क्या होगी? ये इसका ऑप्शन दिया है। देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, इसको पूरा डिटेल में आपको समझाते हैं। देखिए अपवर्तनांक जो होता है, ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखिए अपवर्तनांक, अपवर्तनांक, अपवर्तनांक को यन से दिखाते हैं, यन बराबर क्या होता है, सी बटा के भी। मतलब ये होता है, सी मतलब होता है कि वायु में प्रकाश की चाल, और ये जो होता है मतलब कि माध्यम में प्रकाश की चाल। इसको लिखना है तो पूरा फार्मूला देखिए लिख देते हैं। सी का मतलब होता है वायु में प्रकाश की चाल, वायु में प्रकाश की चाल की चाल, और इसके बटा में भी मतलब होता है माध्यम में प्रकाश की चाल, जो माध्यम दिया रहेगा, माध्यम में प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल, ठीक है, ये फार्मूला याद रखिएगा। अब देखिए अपवर्तनांक दिया कितना, दो दशमलव पाँच, तो यहाँ रखिएगा अपवर्तनांक की जगह दो दशमलव पाँच बराबर सी मतलब तो होता है कि वायु में जो प्रकाश की चाल होता है, तो इसे याद रखिएगा, आप सभी को बता देते हैं। ये होता है तीन गुणे दस पे आठ। ये सवाल में नहीं मिलता है ना कि वायु में प्रकाश की चाल नहीं दिया रहता है सवाल में, तो आपको याद करना पड़ता है तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड जो होता है वायु में प्रकाश की चाल होता है। अपान माध्यम में प्रकाश की चाल को भी से दिखाते हैं। और यही देखिए आपको क्या करना है कि कांच, कांच मतलब कोई माध्यम है तो कांच में प्रकाश की चाल ज्ञात करना है, मतलब भी का मान ज्ञात करना है। तो भी का तिर्यक गुणा करेंगे तो देखिए तो ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच गुणे भी होगा, यहाँ पे कितना होगा तीन गुणे दस पे आठ हो जाएगा, यहाँ भी बराबर कितना हो जाएगा तीन गुणे दस पे आठ और दो दशमलव पाँच इसके नीचे आ जाएगा दो दशमलव पाँच। अब इसको हल करते हैं, देखिए कैसे हल होगा, यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो ऊपर एक वो यहाँ पे जीरो बढ़ जाएगा, यानी तीस बटा के पच्चीस हो जाएगा और गुणे दस पे आठ। देखिए इससे पचास पच्चीस पाँच छक्का तीस, पाँच के भाग छः में देंगे कितने बार में जाएगा तो एक दशमलव दो और दस पे आठ है तो दस पे आठ हो जाएगा, और मीटर प्रति सेकेंड यहाँ पे लिखेंगे मीटर प्रति सेकेंड। तो ये होता है एक दशमलव दो गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। तो ये फार्मूला जो बताएं इसको आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए ऑप्शन को देखते हैं। तो इसका देखिए पहले वाला ऑप्शन जब ध्यान से देखेंगे एक दशमलव दो गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जितने प्रश्न करा रहे हैं सभी प्रश्नों को आप डिटेल से देखिए और इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। ये पेपर आप यदि 28 फरवरी के रात को भी देख के चले जाते हैं तो आप 100% मैक्सिमम सवाल आप बोर्ड के एग्जाम में करके चले आएंगे, ठीक है। देखिए चौथा नंबर का सवाल आप ध्यान दीजिएगा कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है तो वस्तु के आधे आकार का प्रतिबिंब प्राप्त करने हेतु वस्तु की दर्पण से दूरी आपको बताना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि आपका दर्पण कौन सा, उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण में आपको बस एक चीज़ पता होना चाहिए कि आपका फोकस दूरी क्या होता है, माइनस होता है या प्लस होता है। तो यहाँ पे देखिए आपका आंसर सभी माइनस में देना है, तो आपको यहाँ पे माइनस प्लस से कोई अंतर लेना नहीं है। लेकिन यहाँ देखिए जब फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है और उससे आधे आकार का प्रतिबिंब आपको बनाना होगा तो वस्तु जो होता है दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर ही रखा जाएगा, ठीक है। तो 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाएगा तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन ही सही हो जाएगा। तो माइनस दस सेंटीमीटर इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिए। अगला देखिए, एक अवतल लेंस की फोकस दूरी 2 मीटर है तो लेंस की क्षमता होगी। अब देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, तो पहले यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि लेंस की क्षमता जो होता है इसका फार्मूला पी इक्वल टू होता है वन अपान एफ, और ये जब एफ होता है तो यहाँ ये मीटर में फार्मूला होता है, ठीक है, ये मीटर में होता है। जब आपका फोकस दूरी मीटर में रहेगा तो ये फार्मूला लगाइएगा, या इसके अलावा एक फार्मूला और होता है पी इक्वल टू सौ बटा के स्मॉल एफ। जब आप फोकस दूरी सेंटीमीटर में देगा तो ये फार्मूला लगाइएगा, ठीक है, सेंटीमीटर में देगा तो ये फार्मूला और मीटर में देगा तो ये फार्मूला। अब चाहे उत्तल लेंस होगा चाहे अवतल लेंस, दोनों लेंसों के लिए यही फार्मूला होता है। अब देखिए P equal to one upon F, F का मान कितना दिया है 2 मीटर, तो यहाँ पे 2 रखिएगा, 2 का भाग दीजिए जीरो दशमलव कितना हो जाएगा 5 होगा, यह डायोप्टर होगा, डायोप्टर, ठीक है। अब देखिए लेकिन आंसर जब ध्यान देंगे तो प्लस और माइनस जब देने लगे तो आप एक चीज़ याद रखिएगा कि अवतल लेंस की जो फोकस दूरी होता है क्या होता है, है तो अवतल लेंस की जो फोकस दूरी होता है माइनस होता है। तो अवतल लेंस की फोकस दूरी किस में होता है, तो माइनस में होता है। तो अवतल लेंस की जो क्षमता भी होता है किस में आएगा, माइनस में ही आएगा। बस यही चीज़ आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, तो माइनस आ जाएगा, इसलिए कि ये अवतल लेंस की बात करें तो अवतल लेंस की क्षमता क्या होगा, तो माइनस जीरो दशमलव जीरो, माइनस जीरो दशमलव पाँच डायोप्टर होगा। इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो लेंस की क्षमता का मात्रक भी साथ में याद रखिएगा कि लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर, ठीक है। या इसका मात्रक ये भी याद रखिएगा कि प्रति मीटर भी होता है, प्रति मीटर, ठीक है। डायोप्टर ऑप्शन में मिलेगा या प्रति मीटर मिलेगा। तो आपको सभी कंसेप्ट बताते चले जा रहे हैं, सभी को याद रखिएगा। इसके साथ में आपको एक कंसेप्ट यहाँ पे बता देते हैं कि देखिए उत्तल लेंस रहेगा, उत्तल लेंस, उत्तल लेंस की जो क्षमता होगा, क्षमता को पी से दिखाएंगे, उत्तल लेंस की क्षमता को याद रखिएगा प्लस होता है, और अवतल लेंस की क्षमता तभी आपको बताए हैं, अवतल लेंस की जो क्षमता होगा वो माइनस में होता है। तो दो कंसेप्ट आप क्लियर कीजिएगा, ये बहुविकल्पी में बहुत पूछता है प्रश्न, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का छठवां नंबर का सवाल है, यदि 7 सेंटीमीटर ऊंची वस्तु 8 सेंटीमीटर की फोकस दूरी के उत्तल लेंस से 12 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है तो प्रतिबिंब की स्थिति आपको बताना है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ये आपका जो क्वेश्चन है लॉन्ग क्वेश्चन में भी बहुत पूछता है प्रश्न, तो आप इस प्रश्न को एकदम डिटेल में समझिए, ठीक है। देखिए उत्तल लेंस है तो पहले नंबर उत्तल लेंस यहाँ पे देखिए उत्तल लेंस आपको पूरा डिटेल में बता रहा है ना, सिर्फ आपको बहुविकल्पी मत पढ़िए, आप लॉन्ग क्वेश्चन भी इस बहुविकल्पिक से बता रहे हैं, ठीक है। उत्तल लेंस में आपको देखिए यहाँ आठ सेंटीमीटर फोकस दूरी है, तो उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी होता है आपका प्लस होता है और आठ सेंटीमीटर है तो ये आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। अब उत्तल लेंस बारह सेंटीमीटर की दूरी पर रखी गई वस्तु है, तो यानी यू का मान ये दिया है, तो यू का मान कितना दिया है बारह, और यू का मान हमेशा चाहे आपका उत्तल लेंस हो चाहे अवतल लेंस हो, यू का मान हमेशा माइनस में ही आता है। और यहाँ पे पूछ रहा है प्रतिबिंब की स्थिति, मतलब भी का मान पूछ रहा है क्वेश्चन मार्क। देखिए उत्तल लेंस की जो आपका फोकस दूरी का फार्मूला होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U होता है। अब यहाँ पे मान रख लीजिए वन अपान एफ, एफ का मान आठ है तो आठ कीजिए, बराबर one upon V minus one upon U, U का मान माइनस है तो माइनस कीजिए, ठीक है, माइनस बारह। अब इसको हल करके आपको समझाते हैं। वन अपान आठ बराबर वन अपान भी, देखिए जब ये माइनस है तो ये माइनस माइनस क्या कर देगा, इसको प्लस कर देगा तो प्लस एक बटा के बारह हो जाएगा। यहाँ एक बटा के आठ, इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो माइनस एक बटा के बारह हो जाएगा, वन अपान भी हो जाएगा, ठीक है। देखिए आठ और बारह की एलसीएम निकालेंगे तो चौबीस होगा। देखिए आठ त्रिके के चौबीस तीन हो जाएगा, बारह दूना के चौबीस दो हो जाएगा, वन अपन भी। तीन में से दो घटाएंगे कितना हो जाएगा एक, एक बटा के चौबीस होगा और वन अपान भी तिरिया गुणा के भी के एक में करेंगे भी हो जाएगा, चौबीस के एक में करेंगे चौबीस हो जाएगा, यानी कितना है आपका चौबीस सेंटीमीटर हो गया। तो अब ऑप्शन को चलिए देख लीजिए कि आपका चौबीस सेंटीमीटर कहाँ पे दिया है। ये पूरे सवाल को आप देख लीजिए, लॉन्ग क्वेश्चन में भी ये सवाल पूछता है, ठीक है। यहाँ बहुविकल्पी में पूछा है लेकिन ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी सवाल इस प्रकार से पूछा जाता है। चौबीस सेंटीमीटर देखेंगे तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्नों को आप डिटेल में देखिए और सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए सातवां नंबर का जो सवाल है, यदि वस्तु का प्राप्त प्रतिबिंब देखिए यहाँ पे छोटा आभासी तो प्रयुक्त दर्पण कौन सा होगा। तो देखिए एक चीज़ बता दें कि अवतल दर्पण के द्वारा आपका प्रतिबिंब वास्तविक बनता है, क्या बनता है, वास्तविक बनता है, ठीक है। तो आपसे वस्तु का छोटा प्रतिबिंब बन रहा हो लेकिन आभासी, तो किसके द्वारा बनता है, ये बनता है उत्तल दर्पण के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला। तो उत्तल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वस्तु से छोटा बनता है और कैसा बनता है, आभासी बनता है। तो इसको भी आप साथ में याद रखिएगा। तो सातवां का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए उपखंड ख। देखिए आठवां नंबर का सवाल है कि विरंजक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से गैस निकलती है। तो इस सवाल को आप डिटेल में समझिए, ठीक है। देखिए प्रत्येक प्रश्न को आपको डिटेल में समझाएंगे ना, ये नहीं कि बस आपको बस आंसर बता देंगे, यहाँ पे पूरे प्रश्न को आपको डिटेल में समझाने वाले हैं। देखिए पहले नंबर तो विरंजक चूर्ण का फार्मूला क्या होता है, तो ये होता है C A O C L two होता है, ये होता है विरंजक चूर्ण का फार्मूला। कह रहा तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करा रहा है, तो तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला होता है H two S O four. ये इसके साथ अभिक्रिया करने के बाद देखिए सी ए जो होता है एस ओ फोर के साथ में आ जाएगा, तो C A S O four बन जाएगा, यानी कैल्शियम सल्फेट बनेगा।
इसके साथ में देखिए एच टू के साथ में ओ आ जाएगा तो इसका मतलब एच टू बन जाएगा, जल बन जाएगा, प्लस सिर्फ सी एल बचेगा तो सी एल टू आपका बाहर निकल जाएगा। तो सी एल टू एक गैस होता है तो सी एल टू गैस के रूप में बाहर निकलता है। इसके साथ में देखिए आपको क्या याद रखना है कि विरंजक चूर्ण का फार्मूला क्या होता है। तो विरंजक चूर्ण का फार्मूला होता है C A O C L two. ये बहुत पेपर में पूछता है कि विरंजक चूर्ण का फार्मूला क्या होता है, तो C A O C L two याद रखिएगा। और ये H two S O four ये तो तेजाब का फार्मूला है जिसे सल्फ्यूरिक अम्ल कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ से देखिए इस प्रश्न के अनुसार विरंजक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से कौन सी गैस निकलती है, तो ये निकलती है क्लोरीन सी एल टू। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, सिर्फ आप एक प्रश्न को मत देखिए, आपको यहाँ पे देखिए कई प्रश्न बता दे रहे हैं ना साथ में, तो आप सभी प्रश्नों को, जितने भी प्रश्न को बता रहे हैं उन प्रश्नों को भी ध्यान से सुन के उसको ध्यान दिया कीजिए कि क्या क्या हम बोल रहे हैं। अगला प्रश्न देखिए नौ नंबर का, कि जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोगी पदार्थ है, धावन सोडा, बेकिंग सोडा, फिटकरी या विरंजक चूर्ण। तो देखिए यहाँ जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए जो जल में हम प्रयोग करते हैं वो विरंजक चूर्ण प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि जल को जीवाणु रहित बनाने के लिए उपयोग किया जाता है तो विरंजक चूर्ण प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रश्न को आप जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसके साथ में देखिए फ्रेंड्स दसवां नंबर का कि निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है। तो देखिए अम्लीय लवण का पहचान पर सीधा सीधा ये समझिए कि जिसमें एच की मात्रा होगा वो अम्लीय लवण होता है, ये सबसे अच्छा पहचान होता है। तो सभी ऑप्शन में देखेंगे बी वाला N A H S O four, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जैसे सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। ये फार्मूला जो होता है खाने वाला सोडे का होता है, खाने वाला सोडा, खाने वाला सोडा का फार्मूला याद रखिएगा N A H S O four sodium bicarbonate. ये क्या है, एक प्रकार का अम्लीय लवण है। तो यहाँ पे दो प्रश्न आपको बताएं, दोनों प्रश्न आप याद रखिएगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए ग्यारह नंबर का सवाल आपका क्या है कि जस्ता धातु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करके कौन सी गैस निष्कासित करती है। तो देखिए इसका पहले आप उस रासायनिक सूत्र देख लीजिए, जब रासायनिक सूत्र देखेंगे तभी तो आपको जाके समझ में आ जाएगा कि इसमें से क्या निकल रहा है आपका। यहाँ देखिए जस्ता मतलब होता है जिंक, जस्ता मतलब क्या होता है जिंक, जिंक को जेडएन से दिखाते हैं, प्लस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का मतलब होता है एच सी एल, ये आपस में क्रिया करता है। तो देखिए जेडएन जो होता है सी एल के साथ में आ जाएगा तो जेडएन सी एल हो जाएगा और प्लस एच निकलेगा। तो देखिए हाइड्रोजन अकेले नहीं होता है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू एच सी एल लेगा तो Z N C L two हो जाएगा, यहाँ से एच टू गैस बाहर निकल जाएगा। तो क्या निकल रहा है, तो हाइड्रोजन गैस बाहर निकलता है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए आपको पूरा समीकरण के अकॉर्डिंग बता रहा है ना, तो आप समीकरणों के एक बार देखे रहेंगे तो आप इसका आंसर आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आपके सामने बारह नंबर का सवाल है कि एसिटिक अम्ल में क्रियात्मक समूह होता है, तो इसे याद रखिएगा कि एसिटिक अम्ल में जो क्रियात्मक समूह होता है सी डबल ओ एच होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि एसिटिक अम्ल में जो क्रियात्मक समूह होता है सी डबल ओ एच होता है, ठीक है। यहाँ पे इसको याद रखिएगा जो ओ एच होता है ये जो होता है एल्कोहल का होता है, किसका होता है, एल्कोहल। एल्कोहल का जो क्रियात्मक समूह होता है ओ एच होता है, सी डबल ओ एच जो होता है एसिटिक अम्ल का क्रियात्मक समूह होता है। अगला प्रश्न तेरह नंबर का ध्यान दीजिए कि फेरिक ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड तथा सल्फर ट्राईऑक्साइड निम्न में से किसका वियोजित रूप है, यानी किसका ये रूपांतरित रूप है। तो आप याद रखिएगा फेरस सल्फेट का होता है, इसे डायरेक्ट याद रखिएगा कि ये फेरस सल्फेट को होता है, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे उपखंड जो ग है चौदह नंबर का सवाल देखिए क्या है कि छोटी आंत में अवशोषण का तल बढ़ाने के लिए कौन सी संरचना पाई जाती है, यानी कि जो छोटी आंत है उसमें अवशोषण का तल बढ़ाना है तो उसमें कौन सी संरचना पाई जाती है। तो ऑप्शन है चूसक ग्रंथियाँ उसे कहते हैं, या जठर ग्रंथियाँ, या रसांकुर होता है, या अवशोषक ग्रंथियाँ होती है। तो उसमें वो जो होता है जो तल बढ़ाने के उपयोग की जो संरचना होती है वो होती है रसांकुर, उसे क्या कहते हैं, रसांकुर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर का देखिए दिए गए चित्र में ए से लेकर डी को पहचानिए, यानी कि जो ए बी सी डी इसमें जो दिया है इसका पहचान करना है कि ए किसको दिखा रहा है, बी किसको दिखा रहा है, डी किसको दिखा रहा है, सी किसको दिखा रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है कि जो ए वाला भाग, ये ऊपर वाला भाग होता है, ये जो दिखाता है अधिवृक्क को दिखाता है, किसको दिखाता है, अधिवृक्क को, अधिवृक्क ग्रंथि को दिखाता है। फिर इसके बाद बी वाला जो होता है किसको, देखिए ये वाला जो बी वाला है ना, तो ये क्या होता है, मूत्रवाहिनी होता है। तो ये जो बी वाला भाग है मूत्रवाहिनी है, मूत्रवाहिनी, ठीक है। सी वाला भाग जो होता है देखिए अंदर वाले ये भाग को दिखाया तो ये वलकुट को दिखाता है, किसको, वलकुट, ठीक। और ये ये जो लास्ट वाला डी है ये दिखाएगा आपका मूत्र मार्ग को, यानी कि यहाँ से मूत्राशय बाहर निकलता है तो ये होता है मूत्र मार्ग, मूत्र मार्ग। चलिए ए दिखा रहा है अधिवृक्क को, तो देखिए ए आपका अधिवृक्क है तो ये है, ये, ये ऑप्शन तो दोनों आपका कट जाएगा, इसलिए अधिवृक्क तो दिया नहीं है पूरे। यहाँ पे सवाल को देखिए, यहाँ पे देख लीजिए कि अधिवृक्क तो दिया नहीं है तो ये ऑप्शन तो कट जाएगा। तो आपका ए सही हो सकता है या बी सही हो सकता है। तो बी वाला देखिए, बी दिखा रहा है मूत्रवाहिनी को, जबकि यहाँ पे दिखाया है मूत्र मार्ग, तो ये वाला ए वाला भी आपका गलत हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसे जरूर याद रखिए और समझ लीजिए जो बताएं आप सभी को, ठीक है। अब देखिए आपके सामने सोलह नंबर का सवाल है, इसको ध्यान दीजिए। देखिए पौधों में जड़ों से पत्तियों तक पानी पहुंचाता है, ये प्रश्न आपको कई बार बताया है कि पानी ले जाने का काम कौन करता है, तो ये होता है जाइलम। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ज और ल मिलकर जल, तो मतलब कि जाइलम जो होता है जल का वहन करता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर का। देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ में एक प्रश्न और बता दे रहे हैं फ्लोएम के बारे में। फ्लोएम जो होता है खाद्य पदार्थ जो होता है ना, खाद्य पदार्थ का संवहन करता है, इसको भी याद रखिएगा, फ्लोएम खाद्य पदार्थ का संवहन करता है। अगला देखिए कि अप्रकाशिक अभिक्रिया होती है, तो अप्रकाशिक अभिक्रिया कहाँ पे होती है ये बताना है। तो देखिए यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया में कह रहा है, हरित लवक में, हरित लवक के स्ट्रोमा में या कोशिका के केंद्रक में। तो अप्रकाशिक जो अभिक्रिया होती है या हरित लवक के जो स्ट्रोमा वाला भाग होता है वहाँ पे होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि अप्रकाशिक अभिक्रिया हरित लवक के स्ट्रोमा में होता है। अगला प्रश्न देखिए अट्ठारह नंबर का क्या है आपका कि मेंडल ने अपने प्रयोग हेतु मटर के कौन से लक्षण का चुनाव नहीं किया था। यानी कि मेंडल ने मटर पर जो आनुवंशिकता का सिद्धांत दिया था उस पर कौन से लक्षण का चुनाव नहीं किया गया था। तो देखिए मेंडल ने जो किया था तब पुष्पों का रंग पे यहाँ पे उसने चुनाव किया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या है कि बीजों का आकार के बारे में और पौधों की लंबाई के बारे में, इन सभी लक्षणों के बारे में मेंडल ने प्रयोग किया था। लेकिन पत्तियों की आकृति के बारे में मेंडल के लक्षणों में कोई चुनाव नहीं किया गया था। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर का देखिए कि आरएनए में कौन सा नाइट्रोजन क्षारक नहीं पाया जाता है। जो आरएनए होता है उसमें कौन सा नाइट्रोजन क्षारक नहीं पाया जाता है, तो उसमें थाइमिन जो होता है क्षारक नहीं पाया जाता है। इसके अलावा आरएनए में याद रखिए एडेनिन, यूरेसिल और ग्वानिन ये आरएनए में पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, प्रतिवर्ती क्रिया का उदाहरण है, यानी प्रतिवर्ती क्रिया का उदाहरण बताना है, जैसे हृदय का धड़कना, रुधिर परिसंचरण और पलक झपकना, ये सभी। तो प्रतिवर्ती क्रिया का जो उदाहरण होता है पलक का झपकना होता है ना, मतलब अचानक पलक का झपकना होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला प्रतिवर्ती क्रिया होता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपका जो अगला खंड ब स्टार्ट होता है जिसमें वर्णात्मक प्रश्न आपके हैं, पहले नंबर पे उपखंड क है, ठीक है। ये इसमें पचास अंक के सभी वर्णात्मक प्रश्न हैं। तो देखिए पहला नंबर का जो सवाल है आपको, देखिए इस सवाल को समझाते हैं। संलग्न चित्र में अवतल दर्पण पर आपतित किरण एक और दो जो है, यानी एक और दो लिए परावर्तित किरण आपको खींचना है। देखिए आप सभी को जब पढ़ा रहे थे तो ये बताए थे कि जब प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से होकर जाती है तो दर्पण से परावर्तन होने के बाद आपके उसी मार्ग में ये क्या होता है, इसी तरह वापस चली आती है। इस तरह आपको खींचना पड़ेगा, जैसे इस तरह बनाइएगा, बनाने के बाद इस तीर की दिशा ऐसे आपको दिखाना पड़ेगा। अगला देखिए जो दूसरी प्रकाश किरण है कि जब फोकस से होकर जाती है तो दर्पण से परावर्तन होने के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। तो देखिए ये मुख्य अक्ष होता है तो इसके ये समांतर इस तरह हो जाएगा। तो इस तरह आप किरण आरेख आपको बना के दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे इस प्रश्न को बताएं इसी तरह आप इस प्रश्न को का आंसर आपको बनाना है और दिखाना है। तो सिर्फ यहाँ पे परावर्तित किरण आरेख खींचना था, तो ये टोटल दो नंबर का था। इस प्रकार से प्रश्न आएगा तो इस प्रकार से आप बना दीजिएगा।
जो लाइन बोल रहे हैं उस लाइन को एक बार ध्यान से सुनिए। पहले लाइन में ये लिखिएगा, जब प्रकाश की किरण वक्रता केंद्र से होकर जाती है तो दर्पण से परावर्तन होने के बाद अपने ही मार्ग में वापस लौट आती है। दूसरा लाइन में लिखिएगा, जब प्रकाश की किरण मुख्य फोकस से होकर जाती है तो मुख्य फोकस से होकर जाती है तो दर्पण से परावर्तन होने के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। ये आपको सवाल जो है, ये आपको टॉपिक जो है कई बार पढ़ा चुके हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर था। चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं आप सभी को, उसका संपूर्ण हल भी बताते हैं। देखिए ख वाला कि एक अवतल दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु स्थित है। यदि दर्पण से आभासी प्रतिबिंब 20 सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है तब दर्पण की वक्रता त्रिज्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए वक्रता त्रिज्या ज्ञात करना है तो पहले तो फोकस दूरी ज्ञात करना पड़ेगा। तो चलिए इस सवाल को हल करते हैं, फिर देखते हैं कि कैसे ये सवाल हल होगा। पहले नंबर पे अवतल दर्पण है तो यहाँ पे लिखिएगा अवतल दर्पण। यहाँ पे कौन सा दर्पण है? अवतल दर्पण। अवतल दर्पण बराबर एफ, ठीक है, अवतल दर्पण है ना, ये हो गया आपका। अब देखिए कि 10 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु स्थित है, इसका मतलब ये क्या दिया है, यू का मान दिया है। तो यू का मान इसमें कितना दिया है, तो 10, और आपको पता है कि यू का मान हमेशा माइनस में लिया जाता है, तो ये माइनस दस सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, इसके बाद आपका है, देखिए इसके बाद क्या है कि यदि दर्पण से आभासी प्रतिबिंब बन रहा है तो अवतल दर्पण में यदि आभासी प्रतिबिंब बनने का मतलब क्या होता है कि जैसे ये आपका अवतल दर्पण है, आभासी प्रतिबिंब बनने का मतलब इस पीछे बनता है, पीछे जब यहाँ पे बनता है तो उस समय आपका भी का मान जो होता है माइनस में होता है। तो इसका मतलब प्रतिबिंब की दूरी जो होगा, देखिए प्रति, चलिए इसको हिंदी लिख लेते हैं, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की दूरी को किससे दिखाएंगे, भी से, और आभासी बन रहा है तो आभासी के लिए क्या हो जाता है, भी का मान प्लस में होगा, और बीस है तो 20 सेंटीमीटर रखेंगे। अब यहाँ सवाल में वक्रता त्रिज्या पूछ रहे हैं तो पहले आपको फोकस दूरी ज्ञात करना पड़ेगा। तो देखिए फोकस, फोकस दूरी एफ बराबर क्वेश्चन मार्क। अब देखिए अवतल दर्पण के लिए जो फार्मूला होता है फोकस दूरी का, तो देखिए क्या होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे होगा वन अपान एफ बराबर one upon V plus one upon U होता है। दर्पण के लिए ये फार्मूला होता है, यहाँ यू है, ठीक है। वन अपान एफ का मान ज्ञात करना है तो one upon F, one upon V, V का मान बीस है तो बीस कीजिए, प्लस वन अपान यू का मान माइनस दस है तो माइनस दस कर लीजिए। देखिए वन अपान भी, देखिए वन अपान बीस हो जाएगा। देखिए जब ये माइनस है तो ये प्लस को क्या करेगा, माइनस कर देगा तो वन अपान दस हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे होगा वन अपन एफ बराबर बीस और दस का एलसीएम निकालेंगे तो बीस हो जाएगा, तो बीस का भाग एक में देंगे एक माइनस दस का देंगे दो बार में तो दो हो जाएगा, ठीक है। तो one upon F equal to दो में से घटाएंगे माइनस एक बटा के बीस। अब देखिए क्या हो जाएगा, इसको पलटेंगे तो एफ ऊपर चला जाएगा, तो इधर से बीस पलट जाएगा तो माइनस बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। तो फोकस दूरी किसमें आया, माइनस में आया, ठीक है। तो आपका फोकस दूरी ये आया, लेकिन आपसे सवाल में वक्रता त्रिज्या पूछ रहा है। देखिए एक बार देख लीजिए क्या पूछ रहा है सवाल में, दर्पण की वक्रता त्रिज्या। तो देखिए दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होता है, तो इसका फार्मूला जो होता है इसको भी ध्यान रखिएगा। दर्पण की वक्रता त्रिज्या, दर्पण की वक्रता त्रिज्या, देखिए वक्रता त्रिज्या जो होता है दो गुणे फोकस होता है, फोकस दूरी होता है, दो गुणे फोकस दूरी यानी दो गुणे एफ होता है, ठीक है। दो गुणे, देखिए दर्पण की वक्रता त्रिज्या कैपिटल आर से दिखाते हैं तो कैपिटल आर दिखा दीजिए, तो दो गुणे फोकस कितना है तो यहाँ पे बीस रख लीजिए, तो कैपिटल आर का मान क्या होगा, बीस दूना के चालीस सेंटीमीटर हुआ। तो इसका मतलब वक्रता, दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितना होगा, चालीस सेंटीमीटर, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस फार्मूला को भी याद रखिएगा कि जो वक्रता त्रिज्या होता है वो फोकस दूरी का दुगुना होता है, टू एफ होता है, तो ये भी आप फार्मूला याद रखिएगा। और दर्पण का ये जो फार्मूला, इस फार्मूला को भी याद रखिएगा, इस पर सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम बहुत सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जैसे बताएं इस सवाल को आप इसी तरह आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। समझ में आ गया होगा पूरे सवाल। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, दूसरा नंबर का क है कि दैनिक जीवन में विसरित परावर्तन के दो उपयोग बताना है कि दैनिक जीवन में अब परावर्तन के कौन-कौन से उपयोग हैं, ठीक है। तो चलिए इसके आंसर को बताते हैं आप सभी को। देखिए दूसरे प्रश्न का जो आंसर है क्या है आपका, यहाँ बताते हैं कि विसरित परावर्तन के दो उपयोग निम्नलिखित है ना। विसरित जो होता है परावर्तन जो होता है उसके दो उपयोग आप लिख लीजिए। देखिए पहला क्या है कि कमरे की खिड़की में लगा खुरदुरा कांच सूर्य के प्रकाश का विसरित परावर्तन करता है, जो हमें ज़्यादा चकाचौंध से बचाता है, ठीक है, पहला ये है। दूसरा, अखबार खुरदरे व सस्ते कागज़ पर छापे जाते हैं, देखे होंगे खुरदरा रहता है, ठीक है, रद्दी टाइप वो जो आप पेपर पढ़ते होंगे देखते होंगे रद्दी टाइप पेपर होता है, तो वही अखबार खुरदरे व सस्ते कागज़ पर छापे जाते हैं जिससे उस पर पड़ने वाली प्रकाश का विसरित परावर्तन हो सके तथा उसके छोटे-छोटे अक्षरों को सुगमतापूर्वक पढ़ा जा सके। तो ये जो विसरित है उसके परावर्तन के दो उपयोग इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न भी है, ये आपका सभी दो दो नंबर के प्रश्न है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दो दो नंबर के प्रश्न है। यदि कोई व्यक्ति समतल दर्पण के सम्मुख तीन मीटर की दूरी पर खड़ा है तो व्यक्ति से प्रतिबिंब के मध्य दूरी का मान क्या होगा। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं और बताते हैं।
देखिए जो इसका होगा दिया है, जैसे समतल में दिया है कि समतल दर्पण की वक्रता दूरी दिया है सवाल में तीन मीटर है, ठीक है। क्योंकि हम जानते हैं कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब दर्पण से उतनी ही दूरी पीछे बनता है जितनी की वस्तु दर्पण के आगे हो। ये समतल दर्पण की खासियत होता है कि जितनी दूरी पर रखा होता है उतनी ही दूरी उसके पीछे प्रतिबिंब बनता है। तो इसका मतलब समतल दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी यदि तीन मीटर है तो व्यक्ति से प्रतिबिंब के मध्य जो टोटल दूरी होगा कितना होगा, तो समतल दर्पण से व्यक्ति की दूरी और समतल दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी। समतल दर्पण द्वारा व्यक्ति की दूरी तीन मीटर है और समतल दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी तीन मीटर है, तो तीन तीन कितना हो जाएगा, छः मीटर हो जाएगा। तथा व्यक्ति से प्रतिबिंब की दूरी कितना होगा, टोटल छः मीटर होगा। देखिए फ्रेंड्स, कहने का मतलब सवाल का यह है कि जैसे ही आपका समतल दर्पण है, यदि आप तीन मीटर पर इधर खड़ा हैं, तीन मीटर की दूरी पर खड़ा है, तो इसका प्रतिबिंब मान लीजिए कि तीन मीटर इसके पीछे बन रहा है, तो ये टोटल दूरी कितना हो जाएगा, टोटल दूरी तीन तीन छः हो जाएगा। तो यही सवाल का, सवाल के कहने का मतलब है, तो तीन तीन छः मीटर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए तीसरा नंबर का क वाला है कि जूल के ऊष्मीय उत्पादन नियम के अनुसार किसी चालक में उत्पन्न ऊष्मा विद्युत धारा चालक के प्रतिरोध तथा समय में क्या संबंध होता है, ठीक है। तो देखिए ये आपका संबंध पूछा है और जूल के ऊष्मा के उत्पादन के नियम के अनुसार क्या है। देखिए एच इक्वल टू क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी होता है, ये होता है फार्मूला। तो देखिए पहला आपका निर्भर करेगा कि एच जो होता है धारा के क्या होता है, समानुपाती होता है। दूसरा जो निर्भर करता है कि एच जो होता है समानुपाती आर के प्रतिरोध के होता है। तीसरा जो होता है कि एच समानुपाती स्मॉल टी के होता है। तो जो, जो जूल के ऊष्मीय उत्पादन के नियम के अनुसार देखा जाए तो जो ऊष्मा उत्पन्न होता है धारा के वर्ग के समानुपाती और प्रतिरोध के समानुपाती और समय के समानुपाती होता है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर पूरा डिटेल में आपको बता देते हैं। देखिए आप इस प्रश्न का जो आंसर लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, तो आपको तभी समझाएं कि H equal to I square R T होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जूल के नियम के अनुसार किसी चालक में उत्पन्न ऊष्मा एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, यानी कि विद्युत धारा के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। प्रतिरोध आर के अनुक्रमानुपाती होता है और समय टी के अनुक्रमानुपाती है। जो यहाँ पे आपको समझाया ना, ये समानुपाती का चिन्ह होता है या इसी को अनुक्रमानुपाती बोलते हैं। तो धारा के वर्ग के अनुपाती, प्रतिरोध के अनुपाती और समय के अनुक्रमानुपाती होता है। तो इस प्रकार से ये सवाल होता है। यहाँ पर अर्थात आई स्क्वायर आर टी बराबर चार दशमलव दो, यानी चार दशमलव दो से यदि भाग देंगे तो ये कैलोरी में चेंज हो जाता है, ठीक है। ये क्या होगा कि ये इसका मात्रक जूल में होगा इस समय, लेकिन इसी में चार दशमलव दो से भाग दे देंगे तो कैलोरी में हो जाता है इसका आंसर, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए कि विद्युत सामर्थ्य को परिभाषित कीजिए, यानी विद्युत सामर्थ्य क्या होता है इसका परिभाषा देखिए आप सभी को बताते हैं। तो विद्युत सामर्थ्य बराबर देखिए फार्मूला पी इक्वल टू क्या होता है, डब्ल्यू बाई टी होता है। सीधा लिखना रहेगा तो क्या लिखेंगे, ये परिभाषा आप सभी को कई बार बताए हैं कि एकांक समय में किया गया कार्य ही क्या कहलाता है, विद्युत सामर्थ्य कहलाता है। एकांक समय में किया गया कार्य विद्युत सामर्थ्य कहलाता है। चलिए इसको लिखेंगे कैसे बताते हैं आप सभी को। देखिए आपको लिखना होगा कि विद्युत सामर्थ्य क्या होता है, तो पहले हेडिंग बना लीजिएगा विद्युत सामर्थ्य और लिखिएगा कि किसी विद्युत परिपथ में विद्युत ऊर्जा के व्यय होने की दर को विद्युत सामर्थ्य अथवा विद्युत शक्ति कहते हैं, इसे पी से दिखाते हैं। विद्युत सामर्थ्य बराबर ऊर्जा बटा के समय, ऊर्जा को डब्ल्यू से दिखाते हैं और समय को टी से दिखाते हैं, डब्ल्यू बाई टी। यदि किसी विद्युत परिपथ में टी सेकेंड में डब्ल्यू जूल ऊर्जा व्यय होती है तो परिपथ की विद्युत सामर्थ्य P equal to W by T और इसका मात्रक क्या हो जाएगा, डब्ल्यू को देखिए जूल होता है और समय का मात्रक सेकेंड होता है, तो इसका मतलब हो जाएगा विद्युत सामर्थ्य का मात्रक जूल बटा के सेकेंड या इसी का मात्रक वाट भी होता है। ये सभी आप सभी को पढ़ाएं, इन सभी जितने भी टॉपिक बता रहे हैं और जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं, इन सभी क्वेश्चन को आप जरूर देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। एक भी क्वेश्चन आप स्किप मत कीजिएगा। देखिए अगला नंबर का सवाल है कि एक बल्ब पर 100 वाट 220 वोल्ट लिखा है, इसके प्रतिरोध की गणना कीजिए। 220 वोल्ट के मेंस से चल जलने पर बल्ब में कितनी धारा प्रवाहित होगी। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो 100 वाट दिया है ना, यहाँ पे कितना दिया है 100 वाट और 220 वोल्ट दिया है। तो यहाँ से पहले प्रतिरोध ज्ञात करेंगे। तो देखिए P equal to formula आप सभी को पढ़ाए थे कि we square by are होता है। यहाँ P का मान 100 दिया है तो 100 कर लीजिएगा, V का मान 220 दिया है तो 220 का स्क्वायर कर लीजिएगा, अपान कितना आर, आर यहाँ पे रहने दीजिए। आपको पहले आर का मान ज्ञात करना है तो आर का गुणा यहाँ पे करेंगे तो 100 गुणे कितना हो जाएगा कैपिटल आर, और यहाँ पे 220 है तो 220 का स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पे कैपिटल आर बराबर क्या हो जाएगा 220 का स्क्वायर का मतलब हुआ कि 220 और गुणे 220 अपान ये 100 गुणा में है तो ये नीचे आ जाएगा 100। देखिए जीरो से जीरो कटेगा, जीरो से आपका जीरो कटेगा, तो आर बराबर कितना हो जाएगा 22 का 22 में गुणा करेंगे चार सौ चौरासी हो जाएगा। कितना होगा चार सौ चौरासी ओम होगा। इसलिए प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है ओम होता है। तो आपको सवाल में तो पहले यही पूछा है कि प्रतिरोध की गणना कीजिए, तो प्रतिरोध कितना हो जाएगा आपका, प्रतिरोध जो आपका आएगा प्रतिरोध आर बराबर चार सौ चौरासी ओम। पहला आंसर तो आपका यही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर कह रहा है सवाल में कि 220 वोल्ट के मेंस से जलने पर बल्ब में कितनी धारा जाएगी, तो धारा पूछा है। तो देखिए प्रतिरोध का मान जब ज्ञात हो गया तो धारा बराबर, देखिए यहाँ पे क्या होता है कि धारा बराबर होता है, मतलब आई बराबर होता है V बटा के कैपिटल आर। यहाँ V का मान कितना दिया है 220 वोल्ट दिया है, तो यहाँ पे 220 रखिएगा।
दो सौ बीस। आर का मान कितना है? आर का मान चार सौ चौरासी है तो चार सौ चौरासी यहाँ पे कर लीजिएगा और इसको हल कीजिएगा। देखिए बाईस से जब कटाएँगे तो बाईस के बाईस मतलब दस हो जाएगा। ये कितने बार में कटेगा? तो ये आपका बाईस बार में कटेगा ना, यानी कि आपको बाईस से कटाएँगे तो बाईस के बाईस और बाईस से चार सौ चौरासी कटाएँगे तो बाईस बार में कटेगा। फिर देखिए दो एक एम दो, दो एक एम दो, दो पाँच दस, कुल मिला कर पाँच बटा के ग्यारह हुआ। अब पाँच बटा के ग्यारह में आप भाग दे दीजिएगा, ठीक है। तो ग्यारह का भाग पाँच में दीजिएगा तो देखिए कितना होगा, पहले पर जीरो दशमलव लगेगा, ग्यारह चौवालीस हो जाएगा। फिर इसके बाद कितना होगा, ग्यारह चौवालीस आपका छः बचेगा साठ हो जाएगा, तो ग्यारह छक्के ग्यारह पाँच पचपन, मतलब ग्यारह पाँच पचपन इतना एम्पियर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एम्पियर। आप भाग दे लीजिएगा ना, दो तीन अंक तक भाग दे लीजिएगा, आपका जीरो दशमलव चार पाँच एम्पियर के लगभग में आएगा। तो देखिए आपका धारा का मात्रक याद रखिएगा एम्पियर होता है, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। यह पूरा सवाल आपको बताए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को पूरा जब डिटेल में लगाएँगे तो आपको पूरे नंबर मिलेगा, एक नंबर भी इस प्रश्न पे आपको नहीं कटेगा, ठीक है। तो देखिए ये प्रश्न था जिसका आंसर आपको लगा के बताया है, इसको, इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित की दिशा को निर्धारित करने वाला नियम है। आपको यहाँ पे नियम बताना है। जैसे पहला क्या है कि किसी विद्युत धारावाही सीधे चालक, देखिए चालक के चारों उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। देखिए चुंबकीय क्षेत्र जो होता है मतलब कोई सीधा धारावाही चालक है, ठीक है, जैसे ये सीधा सीधा धारावाही चालक है, इसमें क्या होता है चुंबकीय क्षेत्र ऐसे उत्पन्न होता है, तो किस नियम से इसे ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो देखिए पहले का जो आंसर होगा आपका, तो पहले का सिर्फ आंसर इतना ही होगा, जितना बताएँगे उतना ही आंसर पहले का होगा। तो ये किसी विद्युत धारावाही सीधे चालक, चालक के चारों उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की यदि दिशा ज्ञात करना है तो ये जो ज्ञात किया जाता है दक्षिणी हस्त अंगूठे का नियम से। इस नियम को जरूर पूरा याद कर लीजिएगा ना, दक्षिणी हस्त अंगूठे का नियम से अब चालक में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करते हैं। जबकि सेकंड जो पूछ रहा है ये आंसर हो गया इसका, किसी चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत स्थित विद्युत धारावाही सीधे चालक पर आरोपित बल का फार्मूला क्या होगा। तो इसका जो फार्मूला होता है तो आप फार्मूला जरूर याद रखिएगा। तो यहाँ पे फार्मूला देखिए, यहाँ पे दिशा को निर्धारित करने वाला नियम सिर्फ बताना है ना, या फार्मूला नहीं ज्ञात करना है, नियम बताना है। तो ये फ्लेमिंग के बाएँ हाथ से ज्ञात होता है। कैसे ज्ञात होता है? फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ, बाएँ हाथ का नियम, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम से ज्ञात होता है। बस इसका नियम बताना था ना कि किसके नियम के द्वारा ज्ञात करना था। लेकिन चलिए आप सभी को दक्षिणी हस्त अंगूठा का नियम क्या होता है, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम क्या होता है, दोनों बता देते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है।
देखिए यहाँ पे क्या है कि दक्षिणी हस्त अंगूठा का नियम है क्या आपका, जब हम अपने दाहिने हाथ से विद्युत धारावाही चालक को इस प्रकार पकड़ते हैं कि हमारा अंगूठा विद्युत धारा की दिशा की ओर संकेत करता है, तो हमारी अंगुलियां के मुड़ने की जो दिशा होता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को की ओर इंगित करता है। जैसे देख लीजिए ये माना तो ये कोना जो है धारा की दिशा को व्यक्त कर रहा है, तो आप इस प्रकार से अपने अंगूठा को दिखाएंगे तो ये अंगूठा जो होता है धारा की दिशा को व्यक्त करता है। तो जो ये आपकी चारों अंगुलियां ये मुड़ता है ना, तो वो आपको किसको दिखाएगा, ये दिखाता है आपके चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाता है। ये होता है दक्षिणी हस्त अंगूठे का नियम हो जाता है। अगला नियम आपका है फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम। जब हम अपने बाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा व अंगूठे को इस प्रकार फैलाते हैं, ये तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो, तब यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा मध्यमा चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा को प्रदर्शित करती है तो अंगूठा चालक पर आरोपित बल की दिशा को प्रदर्शित करेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इन दोनों नियम को आप जरूर एक बार ध्यान से देख के पढ़ लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगले सवालों को देखते हैं। देखिए अगला सवाल आपका क्या है, यदि एक पतले प्रिज्म का प्रिज्म कोण दिया है दस अंश तथा प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक दिया एक दशमलव सात हो, तो प्रिज्म के अल्पतम विचलन कोण का मान आपको ज्ञात करना है। तो इस जो अल्पतम विचलन कोण है इस फार्मूले का जरूर याद रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए आपको दिया क्या है, यहाँ पे दिया है प्रिज्म कोण। देखिए सवाल में क्या है कि प्रिज्म कोण है आपका, प्रिज्म कोण, प्रिज्म कोण को कैपिटल ए से दिखाते हैं। ठीक है, और यहाँ पे ए का मान दे चुका है दस अंश। अपवर्तनांक देखिए, अपवर्तनांक, अपवर्तनांक एन बराबर एक दशमलव सात दिया है। ठीक है, अब यहाँ से आपसे पूछ क्या रहा है, अल्पतम विचलन कोण। क्या पूछ रहा है, अल्पतम विचलन कोण। तो देखिए अल्पतम विचलन कोण बराबर फार्मूला क्या होता है, याद रखिएगा। देखिए अल्पतम विचलन कोण बराबर, ठीक है, यहाँ पे देखिए इसको अल्पतम विचलन कोण को जिससे दिखाते हैं, किससे दिखाते हैं, डेल एम से दिखाते हैं, और ये होता है एन माइनस वन, ठीक है, गुणे ए होता है, ये फार्मूला होता है। यहाँ पे मान रख लीजिए एन का मान कितना है, एक दशमलव सात है और माइनस एक है, और गुणे ए का मान कितना है, दस है, तो दस कर लीजिए। अब घटाएंगे एक दशमलव सात में से एक दशमलव सात बचेगा, और गुणे दस कर लीजिए, करेंगे गुणा तो कितना हो जाएगा, सत्तर हो जाएगा, एक अंक पे दशमलव तो एक अंक पे, यहाँ पे कितना हो जाएगा, सिर्फ सात हो जाएगा। तो अल्पतम विचलन कोण डेल एम का मान कितना हुआ, सात अंश हो जाएगा। तो इस प्रकार से यदि सवाल पूछेगा तो इस सवाल को ऐसे लगाइएगा। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे बताएं इस प्रकार से इस सवाल को आप तैयार कर लीजिए।
आपके सामने देखिए अथवा में सवाल दिया रहेगा। देखिए ये छः, ये भी आपका दो नंबर का था। आपका देखिए अथवा में दिया है क न, क का सवाल कि दो बल्ब जिनमें से एक पर 100 वाट 20 वोल्ट तथा दूसरे पर 60 वाट 220 वोल्ट अंकित है, विद्युत आपूर्ति 220 वोल्ट के साथ समांतर क्रम में जुड़े हैं, तो विद्युत मेंस की कितनी धारा बहेगी, ये बताना है आपको, ठीक है। देखिए ली जाए प्रत्येक बल्ब का जो होता है, प्रत्येक बल्ब का प्रतिरोध तथा उनका तुल्य प्रतिरोध तथा उनसे ली गई अलग अलग धारा का मान भी ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए देखिए इसको आप कैसे लगाएंगे। देखिए आप पहले क्या कीजिएगा, कुल शक्ति ज्ञात कीजिएगा। तो कुल शक्ति क्या हो जाएगा, पी इक्वल टू सौ प्लस साठ बराबर एक सौ साठ हो जाएगा। यहाँ भी का मान सवाल में दिया है एक दो सौ बीस वोल्ट, यहाँ शक्ति पी बराबर क्या है, वी आई। तो यहाँ देखिए आपका क्या होगा, आई का मान ज्ञात करने वाला धारा, तो ये पी हो जाएगा अंश में, यानी पी बटा के भी, और यहाँ पी का मान 160 है तो 160 रखें, बी का मान 220 है 220, यहाँ से 220 का हल करके 160 में तो आपका धारा का मान जीरो दशमलव सात दो सात एम्पियर आएगा। पहले बल्ब का प्रतिरोध आर वन बराबर क्या हो जाएगा, V one, V one square बटा के पी वन, ये सवाल में दिया है, भी का मान दिया है 220 वोल्ट, तो 220 वोल्ट का स्क्वायर थे 220 गुणे 220, और पी वन का मान पहले बल्ब के लिए है 100 वाट, तो यहाँ 100 रखेंगे, और देखिए जीरो से जीरो कटेंगे, ये जीरो से ये जीरो, बाईस से बाईस गुणा करेंगे चार सौ चौरासी ओम हो जाएगा। दूसरे बल्ब का प्रतिरोध है, दूसरे बल्ब के लिए जो वोल्टेज दिया है 220 और 220 ही दिया है, लेकिन इसका पावर क्या है 60 है, तो यहाँ पे 60 रखेंगे और इसको हल करेंगे तो आठ सौ छः दशमलव सात ओम आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कह रहा है कि बल्बों का प्रतिरोध तुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा, तो वन अपन आर बराबर यहाँ पे जो आर वन are to ज्ञात किए हैं ये प्रतिरोध है, तो इसका तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करेंगे। तो समांतर क्रम में लिखा गया है सवाल में, तो समांतर क्रम के अनुसार एक बटा के आर बराबर one upon R one plus one upon R two, R one का मान चार सौ चौरासी प्लस एक बटा के आठ सौ छः दशमलव सात, इसको क्या करेंगे एलसीएम लगा के लेके आप हल कीजिएगा तो सोलह बटा के चार हज़ार आठ सौ अस्सी चालीस आएगा। तो परिणामी प्रतिरोध ये आर यहाँ पे आ जाएगा, मतलब ये आर ऊपर जाएगा तो आर चला जाएगा, ये पूरा पलट जाएगा तो चार हज़ार आठ सौ चालीस ऊपर चला जाएगा और सोलह नीचे आ जाएगा। जब इसका भाग देंगे तीन सौ दो दशमलव पाँच ओम आ जाएगा। पहले बल्ब द्वारा ली गई जो धारा होगा I one बराबर we one बटा के आर वन, पहले वोल्टेज कितना दिया है दो सौ बीस वोल्ट और आर वन का मान कितना है चार सौ चौरासी। देखिए आर वन का मान चार सौ चौरासी है तो चार सौ चौरासी लेंगे, भाग देंगे तो आएगा जीरो दशमलव चार पाँच चार एम्पियर, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित एक व्यक्ति अधिकतम 50 मीटर की दूरी तक देख सकता है, सही दृष्टि के लिए उसे किस क्षमता व किस प्रकृति का लेंस का प्रयोग करना चाहिए, गणना कीजिए। तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि निकट दृष्टि दोष से यदि कोई भी व्यक्ति पीड़ित है तो यहाँ पे देखिए निकट, निकट दृष्टि दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष रहता है किसी भी व्यक्ति को, तो उस समय आपको यू का मान कितना लेना पड़ेगा, अनंत लेना पड़ता है। और यहाँ पे आपको क्या दिया है सवाल में, भी का मान दिया है कि अधिकतम कितने मीटर तक देख रहा है, पचास मीटर, तो भी का मान कितना हो जाएगा, पचास, और ये माइनस में आपका रहेगा, ठीक है। क्यों रहेगा कि आपको देखिए कि निकट दृष्टि दोष को दूर करना है तो पहले ही बता देते हैं कि निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। किस लेंस का, अवतल लेंस। और अवतल लेंस के लिए आप सभी को पता है कि भी का मान माइनस में होता है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए इसमें आप पहले क्या करेंगे कि जब यू और भी का मान पता हो तो इसमें फोकस दूरी ज्ञात करना पड़ेगा। अब फोकस दूरी क्यों ज्ञात करेंगे अभी बताएंगे कि लेंस की देखिए यहाँ पे क्षमता लिखा है, क्षम यदि लेंस की क्षमता ज्ञात करना होगा तो उसमें फोकस दूरी आपको ज्ञात करना पड़ेगा पहले। तो देखिए लेंस के लिए फार्मूला क्या होता है, वन अपन एफ बराबर one upon V minus one upon U, ये फार्मूला होता है। अब वन अपन एफ, एफ का मान ज्ञात करना है, वन अपन भी, भी का मान कितना माइनस पचास है, minus one upon U, U का मान कितना अनंत है, तो यहाँ पे क्या करेंगे अनंत रखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वन अपन एफ बराबर वन अपन माइनस पचास, एक चीज़ याद रखिएगा वन अपन अनंत का मान हमेशा जीरो होता है, तो यहाँ पे वन अपन एफ बराबर कितना हो जाएगा वन अपन माइनस पचास, तो आप यहाँ पे एफ का मान ज्ञात करना है तो एफ का मान कितना हो जाएगा, ठीक है। देखिए एफ का मतलब ये एफ ऊपर चला जाएगा तो एफ बराबर हो जाएगा पचास भी ऊपर चला जाएगा तो माइनस पचास हो जाएगा, तो एफ का मान आया माइनस पचास, ठीक है। अब सेंटीमीटर में है तो आप सेंटीमीटर में लिखिएगा, मीटर में रहेगा तो मीटर में लिखिएगा। अब सवाल में देख लीजिए आपको किस में दिया है, मीटर में दिया है ना, ये सेंटीमीटर में ना हो कि आपको किस में ये आएगा, मीटर में आएगा, ठीक है। जिसमें मात्रक दिया रहेगा उसी में आता है। अब देखिए इसे कह रहा है कि सही दृष्टि के लिए उसे किस क्षमता व किस प्रकृति का लेंस प्रयोग करना पड़ेगा, तो लेंस की क्षमता आपको ज्ञात करना है। तो देखिए क्षमता बराबर पी से दिखाते हैं, P equal to one upon F, one upon F का मान कितना है पचास है, ठीक है। अब इसको हल कर लीजिएगा, जब ये मीटर में दिया है तो आपका कितने आ जाएगा, तो अब इसका भाग दीजिएगा तो कितना आएगा जीरो दशमलव जीरो टू डायोप्टर आएगा। क्या आएगा डायोप्टर, डायोप्टर। बार बार बताते हैं कि इसका क्या होता है, लेंस की क्षमता डायोप्टर में आएगा। और देखिए पचास माइनस माइनस लीजिए जिससे ये माइनस में आ जाएगा, तो माइनस जीरो दशमलव जीरो दो डायोप्टर हो जाएगा। किस लम, किस क्षमता के लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा, तो आपको क्षमता का प्रयोग करना पड़ेगा माइनस जीरो दशमलव जीरो दो डायोप्टर। और कौन सा लेंस इसमें प्रयोग करना है, तो आपको अवतल लेंस प्रयोग करना है। तो जो आपको बताएं इस प्रकार से इस सवाल को आप लगा लीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आप सभी को देना था। अब देखिए आपके सामने उपखंड ख है पांचवा नंबर का, निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए तथा अभिक्रिया का प्रकार भी आपको बताना है कि कैसी अभिक्रिया है, ठीक है। तो सभी सवालों को बता देते हैं। देखिए पहला सवाल क्या है, नाइट्रोजन गैस की हाइड्रोजन गैस से उत्प्रेरक की उपस्थिति में दो सौ, अ, सात सौ तिहत्तर केल्विन पर अभिक्रिया द्वारा अमोनिया गैस बनाता है। पहला सवाल ये है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं।
देखिए आपको नाइट्रोजन को हाइड्रोजन की उपस्थिति मतलब उत्प्रेरक दिया है सात सौ तिहत्तर, जब एन टू गैस है और हाइड्रोजन गैस है तो N two plus three H two जब आपस में क्रिया करता है तो टू एन एच थ्री, तो ये इसका क्या हो जाएगा कि संतुलित रासायनिक समीकरण होगा, इस प्रकार से लिखना रहेगा। फिर ये कौन सा अभिक्रिया है, तो ये एक संयोजन अभिक्रिया है, ये भी ध्यान दीजिएगा। यह रेडॉक्स अभिक्रिया भी कहलाती है। तो दोनों अभिक्रिया, एक संयोजन अभिक्रिया के अंतर्गत भी आती है और रेडॉक्स अभिक्रिया के अंतर्गत भी आती है, ठीक है। तो ये पहले का आंसर था। अब देखिए दूसरा नंबर का कि सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन की एसिटिक अम्ल से अभिक्रिया द्वारा सोडियम एसीटेट तथा जल बनता है, इसका संतुलित रासायनिक समीकरण लिखना है। तो देखिए कैसे लिखेंगे, तो इसका लिखना होगा तो आप लिखिएगा। देखिए सेकेंड वाला कि सोडियम हाइड्रोक्साइड है और C H three C double O H है, मतलब एसिटिक अम्ल है। जब ये आपस में क्रिया करेगा तो C H three C double O N A साथ में आ जाता है। तो देखिए C H three C double O N A साथ में आ जाएगा प्लस और क्या हो जाएगा, एच इसके साथ में आ जाता है तो एच टू ओ जल बाहर हो जाता है। यह अभिक्रिया जो होता है एक उदासीनीकरण अभिक्रिया तथा द्विविस्थापन दोनों के अंतर्गत आता है, मतलब ये उदासीनीकरण अभिक्रिया भी है और द्विविस्थापन अभिक्रिया भी है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला है कि एथेनॉल को एथेनोइक अम्ल के साथ सांद्र एच टू एस फोर की उपस्थिति में गर्म करने पर एथिल एसीटेट का बनना, ठीक है। तो देखिए आप कैसे इसका आंसर लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पे C S C two H five O H जब C S three C double O H मतलब एथिल एल्कोहल को जब एसिटिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया जाता है तो देखिए यहाँ पे आपका C S three C double O के साथ में सी टू एच फाइव आ जाता है और जल यहाँ से एच और एच टू ओ जल आपका बन जाता है, ठीक है। यह अभिक्रिया क्या है, द्विविस्थापन अभिक्रिया के अंतर्गत आता है। अगला देखिए आपसे सवाल पूछा गया है कि एथीन की वायु की उपस्थिति में दहन क्रिया द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड, जल, उष्मा तथा प्रकाश का उत्पन्न होना क्या होता है। तो इसके बारे में देखिए आप कैसे आंसर लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए आप लिखिएगा, देखिए यहाँ पे C two H four plus oxygen की उपस्थिति में थ्री ओ टू जब क्रिया करता है तो two C O two plus two H two O बनता है, उष्मा और प्रकाश इससे बाहर निकलता है। यह जो होता है एक उपचयन अभिक्रिया या ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, दोनों अभिक्रियाएं होती है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है क वाला कि पौधे पर लगे अंगूरों के किण्वन क्रिया नहीं होती है, जबकि पौधे से अलग होने पर उनका किण्वन क्रिया जाना संभव है। वे कौन सी दशाएँ हैं जिनमें अंगूर का किण्वन होता है? क्या यह एक भौतिक परिवर्तन है अथवा रासायनिक परिवर्तन है? आपको ये बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए किण्वन क्या होता है ये पूरा आप समझ लीजिए, आपको टिप्पणी लिखने के लिए भी किण्वन पे आता है।
जब अंगूर पौधे से जुड़े रहते हैं तब उन्हें निरंतर ऑक्सीजन प्राप्त होती रहती है, अतः इनकी कोशिकाओं में वायवीय श्वसन की क्रिया होती है। परंतु किण्वन एक अवायवीय श्वसन प्रक्रिया है जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति तथा विशेष प्रकार के एंजाइमों जो ईस्ट में उपस्थित होती है की उपस्थिति में संपन्न होती है। अतः अंगूरों के पौधों से अलग होने पर ही यह संभव है। किण्वन एक रासायनिक परिवर्तन है। तो यहाँ पे याद रखिए किण्वन कैसी प्रक्रिया है, रासायनिक परिवर्तन है। और किण्वन जो होता है वायु की अनुपस्थिति में होता है, यानी ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में यह क्रिया जब होती है तो उसे किण्वन, किण्वन की अभिक्रिया कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे C twelve H twenty two O eleven plus H two O yeast जब होता है तो carbon dioxide four C O two plus four C two H five O H plus उष्मा इससे बाहर निकलता है। ये आपका किण्वन से संबंधित अभिक्रिया थी, ठीक है। अगला है कि जुगनू रात में ही क्यों चमकते हैं, तो आपको जुगनू के बारे में हुआ या तारे रात में क्यों टिमटिमाते हैं इसके बारे में, तो आप इसका आंसर देखिए, एक बार देख लीजिए, एक बार देखे रहेंगे तो आप आंसर लिख सकते हैं। जुगनू में एक विशेष प्रकार की फास्फोरस युक्त प्रोटीन होती है जो एक विशिष्ट एंजाइम की उपस्थिति में वायवीय उपचयन अभिक्रिया कराती है। इस अभिक्रिया में दृश्य प्रकाश उत्पन्न होता है जिसके कारण जुगनू रात्रि के समय चमकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप सातवां नंबर का निम्न पदों का वर्णन कीजिए तथा प्रत्येक का एक एक उदाहरण दीजिए। आप संक्षारण और विकृति गंधता पे टिप्पणी लिखने के लिए बोर्ड के एग्जाम बहुत आता है, तो संक्षारण और विकृति गंधिता आप जरूर पढ़ लीजिए। चलिए आपको बताते हैं कि संक्षारण और विकृति गंधिता होता क्या है। देखिए पहले आप संक्षारण के बारे में समझ लीजिए कि संक्षारण क्या होता है। तो संक्षारण आप सभी को पता है कि लोहे पर जब जंग लगता है तो उसका धीरे धीरे विनाश होने लगता है, तो क्या होता है, वह प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है। तो उसी को यहाँ पे अपने शब्दों में लिखेंगे। पहले नंबर तो आप हेडिंग डाल लीजिएगा संक्षारण, और लिखिएगा वह प्रक्रिया जिसमें धातु नमी तथा वायु से धीरे धीरे अभिक्रिया के द्वारा नष्ट होती जाती है संक्षारण कहलाती है। सामान्यतः यह एक विनाशकारी प्रक्रम है, अतः इसे रोकना आवश्यक है। तो संक्षारण के बारे में इतना लिखना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे उदाहरण लिखना जरूरी होता है। जैसे लोहे पर जंग लगना आप दिखा दीजिएगा उदाहरण में, तो इस समीकरणों को भी साथ में आप याद रखिएगा। Four F E plus three O two plus X S two O, यहाँ बनेगा two F E two O three dot X S two O. तो इस जो यहाँ पे ये दिया है फार्मूला जंग का, इसको जरूर याद रखिएगा, ये बहुविकल्पी के रूप में भी ये पूछता है आपसे। इसके अलावा अगला एग्जाम्पल आपका है कि चांदी का काला होना, तो चांदी जो होता है काला क्यों होता है, तो इसको भी आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि काला क्यों होता है। तो जब ये चांदी पर S two S O four की उपस्थिति में ये क्या होता है कि A G two S plus S two होता है, जिससे कालापन आ जाता है। मतलब हाइड्रोजन सल्फेट के कारण क्या होता है, जब चांदी पर हाइड्रोजन सल्फेट हाइड्रोजन सल्फेट के साथ क्रिया कराया जाता है तो काला रंग उस पर जम जाता है, ठीक है।
अब देखिए संक्षारण के लिए आवश्यक क्या दशाएं हैं, इसको भी आप एक बार सरसरी निगाहों से देख लीजिए कि वायु की उपस्थिति, मतलब वायु की उपस्थिति और जल की उपस्थिति में ही संक्षारण होता है। संक्षारण को कम करने या रोकने के उपाय क्या है, तो आप सभी को पता है कि उस पर पेंट कर देंगे आप या उस पर ग्रीस लगा देंगे तो आपका संक्षारण कम होगा। तो इस चीज़ को देखिए यहाँ पे एक बार ध्यान से देख लीजिए आप कि धातु की सतह पर यह पेंट अथवा ग्रीस का लेपन करेंगे तो संक्षारण कम हो जाएगा। साथ में लोहे की वस्तुओं को पिघले जिंक में डुबाया जाता है। तो देखिए जब जिंक में आप डुबाएंगे तो इसे गैल्वनीकरण या यशदलोपन भी कहते हैं। तो इस पॉइंट को जरूर आप याद रखिएगा कि यशदलोपन या गैल्वनीकरण क्या होता है। तो लोहे की वस्तुओं पर आप जिंक की जब परत चढ़ाते हैं तो उसे यशदलोपन या गैल्वनीकरण कहते हैं। देखिए यहाँ पे एक धातु पर दूसरी धातु की जब परत चढ़ाया जाता है तो विद्युत अपघटन द्वारा चढ़ाया जाता है, जिसे विद्युत लेपन कहते हैं। यानी एक धातु पर दूसरे धातु की परत चढ़ाते हैं तो वो कौन सा अभिक्रिया कहलाती है, विद्युत अपघटन द्वारा चढ़ाते हैं तो उसे हम विद्युत लेपन अभिक्रिया कहते हैं। कई धातुओं को मिलाकर जब आपस में मिलाया जाता है तो इस मिश्र धातु का निर्माण होता है, जिससे उसका संक्षारण कम होता है। ठीक है, अब देखिए इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा, एनोडीकरण क्या होता है ये भी आपको टिप्पणी लिखने के लिए आपको दो नंबर में बोर्ड के एग्जाम में देता है। जैसे आपको ये बताए और विद्युत लेपन बताए, एनोडीकरण उसी प्रकार से याद रखिएगा, ये भी पेपर में आपके बहुत पूछता है। क्या है कि विद्युत अपघटन क्रिया द्वारा धातु पर उसके ऑक्साइड की परत निर्मित करना एनोडीकरण कहलाती है। यानी कि जो धातु होता है उस धातु पर विद्युत अपघटन की प्रक्रिया के द्वारा जो ऑक्सीजन की परत चढ़ाया जाता है उसे ही एनोडीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो देखिए ये भी इस टिप्पणी लिखने के लिए आता है। गैल्वनीकरण आता है या यशदलोपन, या तो यशदलोपन और गैल्वनीकरण दोनों एक ही प्रक्रिया है। ठीक है, स्वतः रक्षा कैसे होगा, तो एल्युमिनियम धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके एल्युमिनियम ऑक्साइड बनाती है, जो एक महीने परत के रूप में धातु की सतह पर जम जाती है तथा भविष्य में संक्षारण से भीतरी धातु की सुरक्षा होती है। अब देखिए विकृति गंधिता क्या होता है, इस पर भी टिप्पणी है तो इम्पोर्टेंट कर लीजिए इस साल के लिए। ठीक है, विकृति गंधिता आप जरूर पढ़ लीजिएगा। क्या होता है कि खाद्य पदार्थ में उपस्थित तेल तथा वसा के उपचयन के कारण खाद्य पदार्थों के स्वाद तथा गंध बदल जाते हैं, यह प्रक्रिया विकृति गंधिता कहलाती है। उदाहरण के तौर पे आप एक दो पॉइंट लिख दीजिएगा कि तले हुए आलू के चिप्स, पापड़ आदि कुछ घंटों या दिनों के बाद बदली हुई गंध व स्वाद उत्पन्न होता है। विकृति गंधिता के लिए आवश्यक दशाएं निम्न हैं। तो देखिए इसके लिए क्या-क्या दशाएं हैं। भोज्य पदार्थों को तेल या वसा में पकाने के बाद अधिक समय तक बिना उचित संक्षारण के भंडारित करना। विकृति गंधिता रोकने के लिए आवश्यक उपाय निम्न है। वायुरोधी बर्तनों में खाद्य पदार्थों को रखना। अगला है पके भोजन को कम ताप पर व ढक कर रखना। तो ये सभी विकृति गंधिता के बारे में है। तो संक्षारण हुआ जो बताया और विकृति गंधिता, इसको आप जरूर एक बार देख लीजिए, ठीक है, और देख के ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा।
देखिए यहाँ पे अथवा में दिया है, निम्न का सामान्य गुणसूत्र गुण तथा संरचनात्मक बनाना है, जैसे हीरा क्या है, ग्रेफाइट क्या है। तो चलिए इसका आंसर आप सभी को बता देते हैं। देखिए जितने प्रश्न बता रहे हैं सिर्फ एक बार सरसरी निगाहों से देख लीजिए, आप यदि पेपर में आएगा तो ये प्रश्न आप जरूर करके चले आएंगे, ठीक है। देखिए हीरा क्या है, यह एक रंगहीन, पारदर्शी, अत्यधिक कठोर तथा उच्च अपवर्तन गुणांकों के कारण अत्यंत चमकीला यह होता है। इसके बाद हीरा प्रकृति में उपलब्ध पदार्थों में सबसे कठोर है। यह मुक्त इलेक्ट्रॉनों की अनुपस्थिति के कारण विद्युत का कुचालक है, परंतु इसका गलनांक तथा ऊष्मीय चालकता अत्यधिक होता है। संरचना, हीरे की संरचना में प्रत्येक कार्बन परमाणु एक नियमित चतुष्फलक के कोने पर स्थित चार अन्य कार्बन परमाणुओं के सहसंयोजन आबंध द्वारा जुड़ा होता है। वास्तव में हीरे की संरचना में कार्बन परमाणुओं की अति विशाल संख्या प्रबल सहसंयोजन आबंधों के द्वारा दृढ़ होते हैं। तो आप बस देखिए, आपको इतना लिखने की जरूरत नहीं है, बस आप हीरे के बारे में यहाँ से लेके सिर्फ यहाँ तक आप एक देख लीजिए, यहाँ से लेके यहाँ तक पॉइंट को पढ़ लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी संरचना जो होती है, देखिए कार्बन कार्बन जो होता है आपस में चतुष्फलकी अथवा संरचना में आपस में कार्बन कार्बन जुड़े होते हैं, बस ये चीज़ यहाँ पे देखना है। ग्रेफाइट देखिए क्या होता है, ग्रेफाइट के बारे में, यह काले भूरे रंग का अपारदर्शी पदार्थ है। यह हीरे से हल्का मुलायम व स्पर्श करने पर चिकना होने की अनुभूति देता है। मुक्त इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण यह विद्युत का अच्छा सुचालक है। तो इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा, ग्रेफाइट जो होता है विद्युत का सुचालक है, परंतु उष्मा का कुचालक होता है। देखिए संरचना में बस ये याद रखिएगा कि ये खड़कोणीय वलय की संरचना होती है। कैसी इसकी संरचना होती है? खड़कोणीय वलय की संरचना होती है। जैसे आपको हीरा का बताया है कि चतुष्फलकी संरचना होती है, तो इसी तरह इसका याद रखिए खड़कोणीय वलय की संरचना होती है, ठीक है। देखिए इसके बाद ख वाला देखते हैं कि निम्न के संरचनात्मक सूत्र आपको बनाना है। देखिए संरचनात्मक सूत्र क्या होता है, यहाँ पे टू हाइड्रोक्सी पेंटोनोइक अम्ल, पेंटोनोइक का मतलब होता है कि इसमें पांच कार्बन होंगे, ठीक है, और हाइड्रोक्साइड का मतलब उसमें OH भी होगा, ठीक है। तो आपका इसका संरचनात्मक सूत्र बनाना है। फिर इसके बाद एक और तीन ब्यूटाडाइन का संरचनात्मक सूत्र आपको बनाना है। तो चलिए आपको बताते हैं। देखिए पहले का जो पेंटोनोइक का है तो इसमें पांच कार्बन, एक दो तीन चार पाँच इस तरह करेंगे, और उसमें हाइड्रोक्साइड है तो OH रहेगा। इसके चारों ओर क्या बना देंगे, हाइड्रोजन को बना देंगे। इसके चारों ओर क्या होता है कि हाइड्रोजन संरचना एक एकल बंध के द्वारा हो जाएगा। टू हाइड्रोक्साइड है तो दो होगा, दूसरे स्थान पे हाइड्रोक्साइड होगा तो OH यहाँ पे होगा, एक OH यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये जो OH है आपका, और ये जो होता है ये आपका एसिटिक अम्ल का होता है, यानी क्रियात्मक समूह होता है, सी डबल ओ एच है, जबकि यहाँ पे OH है। तो इस प्रकार से इसके संरचनात्मक सूत्र बनाएंगे। अगले प्रश्न का संरचनात्मक सूत्र जो होगा C double bond C bond C double bond C होगा, यहाँ हाइड्रोजन इसके चारों बांट देंगे। तो इस प्रकार से इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिए, ठीक है।
देखिए अब स्टार्ट यहाँ से होता है उपखंड ग। अब उपखंड जो ग है इसमें देखिए आठवां नंबर का जो सवाल है, यदि एक शुद्ध लाल पुष्प आर आर वाले पौधे का सफ़ेद आर आर वाले पौधे से संक-, संकरण हो तो एफ वन पीढ़ी संकर कैसे प्रतीत होंगे? पीढ़ी में अंतः प्रजनन द्वारा एफ टू पीढ़ी के 640 पौधे उत्पन्न हुए, उनमें से कितने में लाल और कितने में सफ़ेद पुष्प लगेंगे? एफ टू पीढ़ी में कितने प्रकार की जीनी संरचनाएं होगी तथा उनकी संख्याएं कितनी होगी? तो इस प्रश्न को देखिए आप सभी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका कि तालाब के परितंत्र की सामान्य खाद्य श्रृंखला क्या होता है? तो चलिए इस प्रश्न को बताते हैं। देखिए इस प्रश्न को आप एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए क्या होता है कि तालाब के परितंत्र की एक सामान्य जो खाद्य श्रृंखला होता है, खाद्य श्रृंखला से आपको बोर्ड के एग्जाम में जरूर प्रश्न मिलेगा। देखिए प्रथम स्तर जो प्रथम पोषी स्तर होता है इसमें स्वपोषी या उत्पादक आते हैं। देखिए ये जो प्रश्न बता रहे हैं इस प्रश्न को तो आप जरूर एक बार ध्यान से देख लीजिए ना, इससे आपके पेपर में बहुविकल्पी प्रश्न या लॉन्ग क्वेश्चन जरूर आएगा, हंड्रेड परसेंटेज आएगा। यहाँ पे देखिए प्रथम स्तर पर क्या होता है, स्वपोषी या उत्पादक। जैसे पेड़ पौधे क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं या उत्पादक होते हैं। तो सौर ऊर्जा का स्थिरीकरण करके उसे विषमपोषीय या उपभोक्ताओं के लिए उपलब्ध कराते हैं। जैसे जली पादप शैवाल जो होते हैं प्रथम पोषी स्तर के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो प्रथम पोषी, पोषी स्तर जो होता है इसके अंतर्गत क्या आते हैं, तो जलीय पादप शैवाल आते हैं। द्वितीय पोषी स्तर जो होता है इसके अंदर शाकाहारी जीव या प्राथमिक उपभोक्ता आते हैं ना, शाकाहारी जीव आ जाते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता है। आपसे पेपर में यही पूछेगा शाकाहारी जीव किस स्तर में आते हैं, तो द्वितीय स्तर में आते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता किस स्तर में आते हैं, तो द्वितीय स्तर में आते हैं। इस प्रकार से बहुविकल्पी प्रश्न बन सकता है। जैसे जंतु प्लक, लार्वा, छोटी मछलियाँ आदि आते हैं जो स्वपोषी से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तीसरा देखिए तृतीय पोषक स्तर जो होता है इसमें मांसाहारी आते हैं। देखिए ये इस प्रश्न को तो एकदम इंपॉर्टेंट कर लीजिए कि मांसाहारी जो होते हैं किस स्तर के अंतर्गत आते हैं, तो मांसाहारी जो होते हैं तृतीय स्तर के अंतर्गत आते हैं। इसका मतलब जो तृतीय स्तर होता है इसके अंतर्गत कौन सा आते हैं, तो इसमें मांसाहारी होते हैं। तो देखिए प्रथम, प्रथम स्तर, देखिए प्रथम पोषी स्तर के अंतर्गत क्या आता है, स्वपोषी आते हैं। द्वितीय पोषी स्तर के अंतर्गत क्या आते हैं, शाकाहारी। तीसरा में क्या आते हैं, मांसाहारी, ठीक है। इसको याद रखना है, बस जो बता रहे हैं पॉइंट, बस इसी पॉइंट को याद रखिएगा ना कि प्रथम में स्वपोषी, द्वितीय में शाकाहारी, तृतीय में मांसाहारी आते हैं। चतुर्थ पोषी जो होता है इसमें मांसाहारी, ठीक है, छोटे मांसाहारी और तृतीय उपभोक्ता आते हैं। तो देखिए चतुर्थ में और तृतीय में दोनों में तो आपके मांसाहारी आते हैं, ठीक है। इसके अंतर्गत जैसे बत्तख हुआ, सारस हुआ, बगुला हुआ, कछुआ, केकड़ा हुआ, इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा ये प्रथा प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता, ये सभी पॉइंट को आप एक बार देख लीजिए, ठीक है। इन सभी जितने भी आपको बताएँ ये सभी आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है।
देखिए अगला प्रश्न क्या है, दसवां नंबर का, कि मनुष्य में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कैसे करता है। तो देखिए आपका इसको जवाब मतलब जो आंसर का उत्तर होगा आपको सभी को बताते हैं ना, तो इस प्रश्न का आंसर चलिए आपको बताते हैं। देखिए क्या होता है कि मनुष्य में वायु शरीर के अंदर नासा द्वार द्वारा जाता है। इस मार्ग में श्लेष्मा की परत होती है जो इस प्रक्रम में सहायक होती है। यहाँ से वायु कंठ द्वारा फुफ्फुस में प्रवाहित होती है। मानव श्वसन तंत्र का चित्र निम्न है। तो आपको क्या करना है कि इतने बस आपको लिखना है, ये मानव का जो मानव श्वसन तंत्र है इसका ये एक चित्र है। तो इस प्रकार से यदि आपके पेपर में आता है तो ये इस प्रकार से आप बनाइएगा। अब यहाँ पे देखिएगा क्या होता है कि ये नासा द्वार है, उसके बाद ये मुख है, फिर इसके बाद ग्रहणी है, फिर ये आपका कंठ होता है, ये श्वास नली होता है, ये उपस्थित वलय है। इन सभी पॉइंटों को देख लीजिएगा कौन कहाँ पे होता है। फुफ्फुस, प्रश्नली या डायफ्राम यहाँ पे नीचे होता है। कूपिका कोशिका कहाँ पे, तो देखिए कूपिका आपका ये फेफड़ा में होता है, इसे भी याद रखिएगा। कूपिका किसमें पाया जाता है, तो कूपिका आपका फेफड़ा में पाया जाता है, ठीक है। इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा। श्वास नली ये है और श्वसनिका है, ठीक है। ये जो कूपिका इस आकार का होता है, इसको जरूर याद रखिएगा कि कूपिका कहाँ पे है, तो फेफड़ा में पाया जाता है, ठीक है। अब इसके अलावा देखिए आपको इसके पॉइंट के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि फुफ्फुस के अंदर का वायु मार्ग छोटी छोटी नलियों में विभाजित हो जाता है, जो अंत में गुब्बारे जैसी संरचना के में अंतकृत हो जाता है, जिसे कूपिका कहते हैं। कूपिका एक सतह उपलब्ध कराती है जिसे गैसों का विनिमय हो सकता है। जब हम सांस अंदर लेते हैं तो हमारी पसलियाँ ऊपर उठती है और हमारा डायफ्राम चपटा हो जाता है, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है कि इतने पॉइंट, बस इतने लाइन आपको बस लिखना है आंसर में ना, और इस तरह आपको चित्र बनाना रहेगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि मनुष्य में आंतरिक परिवहन किस प्रकार होता है, संक्षेप में वर्णन कीजिए, ठीक है। तो आंतरिक परिवहन कैसे होता है, देखिए आपका जो होता है सवाल का जवाब क्या है कि मनुष्य के जो आंतरिक परिवहन दो प्रकार से होता है, ठीक है। तो कितने प्रकार से होता है, दो प्रकार से। पहला रुधिर परिसंचरण तंत्र के द्वारा होता है आंतरिक परिवहन, दूसरा होता है लसिका परिसंचरण तंत्र के द्वारा। रुधिर सदैव निश्चित वाहिनियों में बहता है तथा शरीर के ऊतकों के साथ सीधे संपर्क में कभी नहीं आता है। शारीरिक ऊतकों में रुधिर पहुंचाने का यह सबसे उपयुक्त तरीका, इसमें रुधिर हृदय, धमनी और शिराओं में बहता है। तो मनुष्य में जो आंतरिक परिवहन होता है रुधिर के द्वारा होता है। दूसरा होता है लसिका। लसिका परिसंचरण तंत्र क्या है, तो मनुष्य में रुधिर परिसंचरण तंत्र के अतिरिक्त एक अन्य तरल परिसंचरण तंत्र भी पाया जाता है, जिसे लसिका परिसंचरण तंत्र कहते हैं। यह तंत्र लसिका वाहिनियों द्वारा संपूर्ण शरीर में फैला होता है। बस आपको इतना लिखना रहेगा ना, जितना मनुष्य में आंतरिक परिवहन दो प्रकार के होते हैं, ये पॉइंट आप देख लीजिए और इतने पॉइंट बस लिख के चले आइएगा, आपको पूरे नंबर इस प्रश्न पे मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा आगे लिखना रहेगा तो और सभी पॉइंट हुए हैं तो इसको भी आप साथ में याद रख सकते हैं। तो आप सिर्फ इतना याद कर लीजिए, इतना ही लिख दीजिएगा बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है।
देखिए आपका अगला नंबर का प्रश्न है कि पुरुष के जनन अंगों का सचित्र वर्णन कीजिए। टोटल ये कितने नंबर का है? छः नंबर का है। तो पुरुष के जनन अंग क्या होता है? तो चलिए देखिए यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे दिया है अथवा कि देखिए जीवधारियों द्वारा लैंगिक क्रियाओं के फलस्वरूप अपने जैसी संतानों में उत्पन्न करने की की प्रक्रिया जो होता है प्रजनन कहलाता है। मनुष्य एक लिंगिक प्रणाली है, ठीक है। मनुष्य क्या है? एक लिंगिक प्रणाली है। यदि बहुविकल्पी में पूछ दे कि मनुष्य कैसा प्रणाली है तो एक लिंगी होता है। देखिए नर जनन तंत्र, इसके अंतर्गत निम्नलिखित अंग आते हैं। तो देखिए पहले नंबर तो वृषण आता है, ठीक है। तो वृषण क्या होता है? तो इसको पढ़ के आपको बताते हैं कि पुरुष में एक जोड़ा वृषण उदर गुहा से बाहर की ओर थैली जैसी रचनाओं वृषण कोश में उपस्थित होते हैं। वृषण लगभग चार से पाँच सेंटीमीटर लंबा, दो से पाँच सेंटीमीटर चौड़ा, तीन सेंटीमीटर मोटा होता है। प्रत्येक वृषण के भीतर अनेक महीन तथा कुंडलित शुक्र नलिकाएं होती है। इनमें स्थिर जनन कोशिकाएं शुक्राणु जनन की क्रिया के द्वारा शुक्राणुओं का निर्माण होता है। वृषण के शरीर से बाहर कोश में स्थित होने से इनका ताप शरीर से लगभग दो से लेकर दो दशमलव पाँच सेंटीग्रेड कम रहता है। इससे शुक्राणु निर्माण में सहायक होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको नर जनन तंत्र के बारे में आपको लिखना पड़ेगा और यहाँ पे ये नर जनन तंत्र का भाग है। यदि चित्र आप बना सकते हैं तो इस चित्र को भी आप बना लीजिएगा, ठीक है। तो ये था आपके सभी संपूर्ण पेपर था। संपूर्ण पेपर में मैक्सिमम क्वेश्चन आपके ऐसे हैं जो आपके उनतीस फरवरी के बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। तो जितने प्रश्न बताएं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय बताएं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।